हेलो एवरीवन, अगर आपके पास भी इस तरीके के बॉक्स रखे हुए हैं cardboard के और ऐसे रखे रहते हैं तो आप उन्हें यूज कर सकते हैं घर के कामों में। तो यहाँ पर मेरे पास ये बॉक्स है, अभी होली के टाइम पे हमारी मोटर ख़राब हो गई थी तो इसमें मोटर आई थी हमारी, जो पानी वाली मोटर होती है। तो अब मैं तो इसे फेंकने ही जा रही थी कबाड़ में, लेकिन वही होता है ना कि बच्चे देख के जिद करने लग जाते हैं कि हमें दे दो खेलने के लिए। तो मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, फेंकना भी तो है, बच्चे ही खेल लेंगे। तो ये मुझे ध्यान आया कि मैं इसे रोज़ देखती थी इधर उधर रखा हुआ, बच्चे खेलते हैं और छोड़ देते हैं इधर उधर खेल के। तो मैंने सोचा चलो इसे मैं यूज करके देखती हूँ घर में। तो इसमें सबसे अच्छी बात है कि इसमें बीच में ना ये डिवाइड बना हुआ है। यहाँ पर देखिए, अगर आपके पास जो cardboard है, अगर उसमें इस तरीके से जो बीच में है ना ये ये वाला गत्ता, ये अगर नहीं है लगा हुआ तो आप किसी दूसरे गत्ते को काट के बीच में लगा लीजिए इस तरीके से। या फिर आप दो चार छः जितने भी खाने इसके बनाना चाहते हैं वो भी बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए मैं कैसे यूज करने वाली हूँ वो मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने दुपट्टा लिया हुआ है और दुपट्टे को मैंने अच्छे से तह बनाई हुई है ताकि जब भी मैं इसमें कोई चीज़ रखूँ तो वो नीचे से टूटे फूटे ना, थोड़ा मतलब कि अच्छा ठीक सा कपड़ा रखेंगे इसमें नीचे तो थोड़ा अच्छा रहेगा। और बस इस तरीके से मैंने दुपट्टा इसमें फैला दिया है और अब हम इस कुछ भी रख सकते हैं, ये रखने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके के कांच के जो बाउल होते हैं हमारे घरों में सबके होते हैं कांच की कटोरियाँ, तो आप इसमें ये रख सकते हैं। देखिए बिल्कुल फिक्स इसमें बैठ जा रही हैं, ये अच्छे से मैं इसमें रख पा रही हूँ। और मैं तो आपको यहाँ पे रख रख के दिखा देती हूँ कुछ सामान इसमें आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए ये कुछ कप है मेरे पास, कप सही है लेकिन इनके जो कुंदे हैं पकड़ने वाले वो बिल्कुल गायब हो चुके हैं। बट ये होता है ना कि मैंने ये रखे हुए हैं संभाल के कि कभी-कभी मतलब यूज में आ जाते हैं, किसी भी काम के लिए हमें ज़रूरत पड़ जाती है। तो टूटे फूटे कप भी मैंने संभाल के रखे हुए हैं अभी ये कभी-कभी मैं इनमें वीडियो बनाने में भी यूज़ करती रहती हूँ। या फिर आप इस तरीके से जो कटोरी होती हैं आपके पास स्टील वाली, तो वो भी आप रख सकते हैं। जैसे काफ़ी सारी घर में बहुत सारी कटोरियाँ होती हैं वो रख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए आप तीन कटोरियाँ एक साथ सेट कर सकते हैं, कांच वाली भी यहाँ पर देखिए आराम से इसमें आ रही हैं। तो बहुत सारी कटोरियाँ आप इसमें रख सकते हैं, यानी कि पूरा सेट आपका कटोरियों का इसमें आ जाने वाला है। तो बहुत सारे बर्तन घर में होते हैं जो फालतू होते रखे रहते हैं, तो हम ऐसे ही रख देते हैं उठा के, किसी थैले में भर देते हैं, पॉलीथीन में भर देते हैं। या फिर आपके पास कांच के गिलास है तो कांच के गिलास रख सकते हैं इसमें, या स्टील के गिलास हैं तो एक गिलास के अंदर दूसरा गिलास एडजस्ट करके इसमें लगा के रख सकते हैं। और यहाँ पर देखिए अपने हिसाब से आप रख लीजिए, मैं तो केवल आपको आइडिया शेयर कर रही हूँ यहाँ पर, लेकिन मैं इसमें जो रखूँगी <laughs> वो मैं आपको बताऊँगी।
तो यहाँ पर बस आप इसे बंद कर दीजिए डिब्बे को और फिर आपको क्या करना है, एक ऊपर से कोई अच्छा सा कपड़ा डाल दीजिए। तो इसका थोड़ा सा लुक चेंज हो जाएगा, देखने में थोड़ा सा ब्यूटीफुल लगेगा और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि इसके अंदर रखा हुआ क्या है। आप चाहे तो इसे ऊपर से डेकोरेट कर सकते हैं, सजा सकते हैं। तो आप अपने तरीके से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने ये यहाँ पर रख दिया है गुलदस्ता जो मेरे पास है। तो आप इस तरीके से भी इसे रख सकते हैं। अगला तरीका है फ्रेंड इसे यूज करने का। देखिए यहाँ पर मैंने ये चूड़ी बॉक्स बनाया हुआ है, इसमें मैं अपनी चूड़ियाँ वगैरह रख देती हूँ। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप क्या कीजिए, मतलब इस तरीके का जो बॉक्स होता है एक cardboard वाला, अगर आपके पास है तो आप इसमें चूड़ी ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, या फिर आपका वो सब मेकअप होता है जो कभी-कभी यूज करते हैं तो वो भी रख सकते हैं। और कुछ चूड़ियाँ होती हैं खुली जो चूड़ियाँ रख देते हैं हम, वो भी रख सकते हैं। या फिर देखिए हमारे पास चूड़े होते हैं, एक से दो, दो से तीन चूड़े होते हैं हमारे पास, तो आप इसमें आराम से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। इस स्टिक में देखिए इस तरीके से हमें सारे चूड़ियों को, यानी कि इस चूड़े को अंदर सेट कर देना है और काफ़ी सारी चूड़ियाँ भी आप रख सकते हैं इसमें इस तरीके से लगाकर। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से बहुत सारी चूड़ियाँ हम चाहें तो इसमें ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। और जब आपको ज़रूरत पड़े तो आपको सारी चूड़ियाँ एक ही जगह पर मिल जाएँगी, आपको ढूंढनी भी नहीं पड़ेंगी कहाँ पे हमने चूड़ी रखी है। और बहुत बार ऐसी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि हम चूड़ियाँ खोजते ही रह जाते हैं और कभी-कभी हमें दूसरी चूड़ियाँ पहननी पड़ती हैं। तो इस तरीके से इसमें अभी बहुत सारी चूड़ियाँ और आ सकती हैं, कई दर्जन चूड़ियाँ इसमें और आ जाएँगी। तो इस तरीके से फिर बस आप इसे बंद करके रख दीजिएगा आराम से, कहीं भी रखिएगा, और आप इसके ऊपर से आप कपड़ा डाल दीजिएगा, इसे थोड़ा सा डेकोरेट कर लीजिएगा जैसे मैंने बताया था आपको। तो ये देखने में भी अच्छा लगेगा, प्लस आपकी जो सारी चूड़ियाँ हैं एक जगह ऑर्गेनाइज हो जाएंगी और आपको इधर उधर ढूंढनी नहीं पड़ेंगी, सारी चूड़ियाँ एक जगह मिल जाएंगी। अगला तरीका है फ्रेंड, देखिए इस तरीके के जो सॉक्स होते हैं हमारे पास, तो हम क्या करते हैं थैले में भर देते हैं, पॉलीथीन में भर देते हैं, या मतलब ऐसे ही रख देते हैं गोदरेज वगैरह में। तो जब ज़रूरत पड़ती है, सुबह सुबह ज़रूरत पड़ती है भाई, तो ढूंढने लग जाते हैं और इतना समय नहीं होता है कि हम इन्हें खोजने में अपनी दो चार या दस पाँच मिनट भी वेस्ट करें। तो हमें क्या करना है, यहाँ पर जितने भी मोजे हैं हमारे पास, इनके सॉक्स हैं, सबको तह लगा देनी है और इसमें इस तरीके से सेट कर लेने हैं। तो यहाँ पर जितने मेरे पास है मैं आपको रख के दिखा दे रही हूँ और इसमें कई दर्जन सॉक्स आप ऑर्गेनाइज करके रख सकते हो और इसके ऊपर से एक ले, एक लेयर आप और भी रख सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको सिंगल लेयर रख के दिखा रही हूँ। तो जितने भी आपके घर में सॉक्स होंगे सब इसके अंदर आ जाने वाले हैं।
तो सारे सॉक्स जब आपको ज़रूरत पड़ेगी तो एक ही जगह मिल जाएँगे, या फिर आपके पास हैंकी हैं छोटे छोटे ये देखिए इस तरीके से हैंकी भी बहुत ढूँढने पड़ते हैं, खोजने पर नहीं मिलते हैं जल्दी से, तो वो भी आप इसमें ऑर्गेनाइज करके रख दीजिए और जब ज़रूरत पड़ेगी आप इसमें से ले लीजिएगा। आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर देखिए यहाँ पर हम बंद कर देंगे इसे, और बंद करने के बाद क्या होता है, अगर हमें ज़रूरत पड़ी दोबारा से इसमें से सॉक्स या हैंकी लेने की तो हम इसे ओपन करेंगे, बॉक्स को और ले लेंगे। फिर मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।